इश्क है ज़िंदगी ज़िंदगी प्यार है। इश्क है ज़िंदगी ज़िंदगी प्यार है। दर्द दिल की दवा सिर्फ़ दिलदार है। दर्द दिल की दवा सिर्फ़ दिलदार है। इश्क है ज़िंदगी ज़िंदगी प्यार है। दर्द दिल की दवा सिर्फ़ दिलदार है। दर्द दिल की दवा सिर्फ़ दिलदार है। Hello friends this is Vijayraj Pushp and welcome to Learner Eyes by VRP तो हम लोग काफ़ी दिनों से हिंदी का पेडागॉगी पढ़ते आ रहे हैं और उसमें एक और बेहतरीन वीडियो लेकर आया हूँ। भाषा विविधता वाले कक्षा कक्ष की समस्याएँ में आज पार्ट टू देखेंगे कि आखिर बच्चों में और कौन-कौन सी समस्याएँ आती रहती है। नहीं, देखिए उन सबको जानने से पहले मैं आपको एक बात बता दूँ कि बच्चे शिक्षण संबंधी जो विकार होते हैं उससे भी कभी-कभी ग्रस्त हो जाते हैं, जिन्हें पढ़ने में, लिखने में, समझने में मुश्किल होती है, नहीं, और जिसे हम कह सकते हैं असमर्थता या अयोग्यता, अयोग्यता कह सकते, अयोग्यता कहोगे, उसे ठीक से ढंग नहीं, नहीं कर पाना। तो उस प्रकार के बच्चे में हम लोग आज देखेंगे कि कौन-कौन सी समस्याएँ आ सकती है। सबसे पहले हम डिसलेक्सिया की बात करते हैं। सीडीपी में भी आपने पढ़ा, हिंदी में भी पढ़ने के लिए हम लोग चल रहे हैं। डिसलेक्सिया देखिएगा, जनरली जब बच्चे को पढ़ने में समस्या हो जाए, जब उसको अक्षर तारों की तरह उड़ता हुआ नजर आने लगे, यानी पठन वैफल, बच्चा शब्दों को सही से पहचान न पाए, नहीं, वह अलग-अलग अक्षरों को अलग-अलग ढंग से पढ़ने लगे, तो पढ़ने में कठिनाई हो, विशेष ध्वनि शब्द की पहचान भी नहीं कर पाते। नहीं, बच्चा जो होते हैं, आप जब शब्द का उच्चारण करते हैं तो उसको सही से नहीं पहचान पाता है, तो उसी को हम क्या कहते हैं, डिसलेक्सिया। यानी किसी भी शब्द को सही ढंग से नहीं पढ़ पाना, वही हमारी क्या है, डिसलेक्सिया। अच्छा आप ही बताओ, जब बच्चे को पढ़ने में दिक्कत है तो बच्चे को लिखने में भी दिक्कत होता होगा। ऑफ कोर्स, जब लिखेगा गलत तो पढ़ेगा भी गलत, और जब पढ़ेगा गलत तो लिखेगा भी गलत।
अगला आता है डिसग्राफिया की हम बात कर ले। यह है लेखन अक्षमता, यानी बच्चों में लिखने संबंधी दिक्कत होता है। नहीं, लिखना होगा कुछ, लिख देगा कुछ और। तो लेखन संबंधी अगर आप में विकार आ जाती है तो वो डिसग्राफिया कहलाता है। नहीं, ऐसे भी ग्राफ माने होता है लिखना और डिस माने होता है मिस्टेक, यानी लिखने में अयोग्यता है। डिसकैलकुलिया क्या है? डिस माने है उसमें गड़बड़ी, असमर्थता, और कैलकुलिया माने कैलकुलेशन, यानी बच्चे जब अंक को जब गलत ढंग से लिखते हैं, गणना सही से नहीं कर पाते हैं, ये जनरली गणित की समस्याएँ होती है, नहीं तो उसे डिस्कैलकुलिया कहते हैं। मंद बुद्धि कौन होता है? कभी-कभी बच्चे सत्तर से कम बुद्धि लब्धि वाले होते हैं, जिसे मंद बुद्धि कहते हैं। इसकी स्मरण शक्ति भी कमजोर होती है, या इसका ध्यान भी उतना कंसंट्रेट नहीं रहता है, इसको उतना मन भी नहीं लगता है, तो ये है आपका मंद बुद्धि बच्चे। ए डी एच डी क्या है? ये बच्चे एकाग्रता में कमी होते, किसी चीज पर ना ध्यान लंबे समय तक नहीं लगा पाते। कक्षा में भी रहेंगे, पढ़ाई इधर चलेगा, बच्चा इधर उधर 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 करते रहेगा। कभी-कभी तो बच्चा हू हू करने लगता है, नहीं, क्योंकि इसको ध्यान ही नहीं रहता है, यानी कक्षा में ये स्थिर नहीं रहेगा, अनेक प्रकार के हरकत करना प्रारंभ कर देता है। नहीं, आप देखते होंगे कुछ बच्चे होंगे जब टीचर बोर्ड की ओर आ गए तो उधर से हूं हूं करने लगा, नहीं हुआ हुआ करेगा या हंसना शुरू कर देगा, हा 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 हा। लेकिन जब फिर टीचर इधर घूमा तो क्या करेगा, वह अस्थिर हो जाता है। तो ऐसे बच्चे होते हैं, मन ये जो होते हैं एडीएचडी से ग्रसित बच्चे जो होते हैं, वह पढ़ाई पर कंसंट्रेट नहीं करते, किसी भी चीज पर ध्यान को लगातार स्थिर नहीं कर पाते, कुछ समय के लिए करते हैं फिर भटक जाते हैं। उसके बाद है डिस्प्रैक्सिया, मांसपेशियों पर नियंत्रण ना होने का। डिस्प्रैक्सिया का मतलब होता है मोटर संबंधित, नहीं मोटर संबंधी इसको समस्याएँ होती है। मांसपेशियों पर नियंत्रण ना होने के कारण यह बच्चे हिलने डुलने एवं समायोजन में, भाषा सीखने में और बोलने में कठिनाइयों का महसूस करते हैं। नहीं, डिस्प्रैक्सिया यानी भाषा संबंधी दोष है ये एक तरीके से। अफेजिया क्या है? तो यह बच्चा जो होता है ठीक प्रकार से सुन नहीं पाते हैं और निर्देशों का पालन भी नहीं कर पाते। ये दोनों समझिए। डिस्प्रैक्सिया होता है जो आपके मोटर संबंधी दिक्कतें हो, नहीं आपकी मांसपेशियों पर दिक्कत हो, मांसपेशियों पर पकड़ हो, मांसपेशियों की बनावट सही नहीं हो, तो डिस्प्रैक्सिया। तो ऐसे बच्चे लिखने में भी समस्या हो सकती है इसको, चूंकि जब बच्चे का मान लीजिए हाथ है मेरा, ये उंगली भी ऐसे टेढ़ रहे, हमको लिखना हो तो कैसे हम लिखेंगे हो। तो कहता है कि जब आपको समस्याएँ रहती है आपके मांसपेशियों में तो लेखन कला भी दिक्कत होता है, डिस्प्रेक्सिया से वो ग्रसित होता है, हिलने डोलने, समायोजन और भाषा सीखने और बोलने में भी कठिनाई होता है। अफेजिया ठीक है, ठीक प्रकार से बच्चा सुन नहीं पाता और निर्देशों का पालन भी नहीं कर पाता। तो एक छोटा सा वीडियो था, ठीक है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, अच्छा ही नहीं सबसे अच्छा अगर लगा है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा नए व्यूअर्स हैं तो, और बेल आइकन को ऑल पे जरूर प्रेस कर दिया ताकि जब भी वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन पहुंचे। और एक काम जरूर करिए, मैं आपसे विनती करता हूं कि आप इस चैनल को जितना ज्यादा हो सके शेयर कीजिए, दूसरे सब्सक्राइब सब्सक्राइब करवाइए। क्यों? क्योंकि यह आपका ही तो परिवार है। लर्नर आइज बाय VRP किसका परिवार है? आपका। ये किसके भलाई के लिए काम करता है? आपके लिए। मेरा क्या, मैं तो आपको न एक रुपया लेता हूँ न चरण नहीं लेता हूँ, मैं तो बिल्कुल फ्री आपको काम कर रहा हूँ। तो अगर मैं आपके लिए इतना मेहनत कर रहा हूँ तो आपका भी मानवता के खातिर एक कर्तव्य बनता है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से इसको सब्सक्राइब। आपके दोस्त हो सकते हैं, आपके रिश्तेदार हो सकते हैं, आप कहीं पे फंक्शन में जाते हैं तो वहाँ पे बहुत सारे मोबाइल दिखते हैं, तो उनसे सब्सक्राइब करवाइए, ठीक है। तो भगवान आपको भी दुआ देंगे, हमें भी देंगे। अच्छे काम में लगे रहिए और बने रहिए, ठीक है। तो दुर्गा पूजा बहुत करीब आ गया है, इसीलिए आप लोग उस पर भी ध्यान रखिएगा, नहीं ज़्यादा नहीं बोलेंगे, आप लोग समझदार ही हैं। Okay, bye, see you next time.